Hello student, Ramratan study YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम परसेंटेज के सवालों को हम हल करेंगे और इस वीडियो में हम परसेंटेज के मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों को हल करेंगे, जिसमें आय संबंधी प्रश्न हो गए कि उसकी इतनी बचत की जाए या खर्च की जाए। इन प्रश्नों को जल्दी कैसे सॉल्व करें वो हम बताएंगे, ठीक है। और बिल्कुल क्रम से हर तरह के क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं या जो पूछे जा सकते हैं। आय और व्यय से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं इस वीडियो में हम बहुत अच्छी तरह से हल करेंगे, ठीक है। और उनका करने का सही तरीका क्या होगा, तो आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें। तो देखिए अगला क्वेश्चन 113 नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। 113 नंबर का क्वेश्चन देखें क्या कह रहा, कह रहा कि श्रीमान कपूर अपनी कुल आय का 20% मकान किराए रूप में खर्च करता है। श्रीमान अपना जितना पैसा कमाता है उसका 20% किराए में खर्च करता है और शेष का 70% घरेलू चीज़ों पर खर्च करता है। यानी 20% मकान किराए पर और शेष का, इसमें देखिए शेष का लगा है। सवालों में दो तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, एक में शेष में से खर्च का, शेष का इतने परसेंट, शेष का इतने परसेंट, और एक में शेष का नहीं लगा होता। दोनों तरह के प्रश्नों को कैसे सॉल्व करें, ठीक है, वो देखेंगे इसमें। तो जब प्रश्न में शेष का लगाओ, शेष में से वो खर्च करता है, तो उन प्रश्नों को हम कैसे सॉल्व करें या उनका सॉल्व करने का सही तरीका क्या होना चाहिए वो देखेंगे, ठीक है। तो देखो 20% मकान किराए पर और शेष का 70% घरेलू चीज़ों पर खर्च करता है। मकान किराए पर खर्च करने के बाद और घरेलू चीज़ों पर खर्च करने के बाद उसके पास 1800 रुपये बचता है, तो उसकी आय कितनी थी। तो देखो यहाँ पर 20% की फ्रैक्शन, 20% काय में करता है, मकान किराए पर करता है। तो 20% की फ्रैक्शन क्या होगी, 1/5, ठीक है। उसके पास 5 रुपए थे, 5 रुपए में से 20% मकान किराया यानी 5 का 20% एक दे दिया। अब शेष कितना बचा, पहले और ये शेष, शेष बचत, ठीक है ना। 5 रुपए तक 5 में से 20% मकान किराए पर दे दिया, अब कितना बचा, 4 बचा। अब कह रहा है कि शेष का सत्तर परसेंट, शेष का कह रहे ये ध्यान रखना आपका, जब भी शेष का बोले तो उन प्रश्नों को हम कैसे सॉल्व करें ये विशेष ध्यान रखना। शेष का बोले, शेष का सत्तर परसेंट घरेलू चीजों पर, सत्तर परसेंट फिक्सन होती सात बटे दस, यानी उसके पास दस रुपए थे, दस का सत्तर परसेंट यानी साठ कर दिए तो शेष कितने बचे, तीन बचे। अब देखो काटो जरा, दो दो नहीं चार और दो पंचे दस, ये हो गया कितना पच्चीस और तीन दूनी छः। यानी कहने का अर्थ ये है कि उसके पास पच्चीस रुपए थे, शुरुआत में कितने रुपए थे, पच्चीस रुपए थे, पच्चीस रुपए में से बीस परसेंट मकान किराए पर दे दिया और सत्तर परसेंट उसने घरेलू चीज़ों पर खर्च कर दिया। सत्तर परसेंट काय पर कर दिया उसने, घरेलू चीज़ों पर खर्च कर दिया। पच्चीस रुपए में से बीस परसेंट मकान किराए पर खर्च कर दिया, सत्तर परसेंट घरेलू चीज़ों पर खर्च कर दिया। खर्च करने के बाद उसके पास अब कितने रुपए बचे लास्ट में, छः रुपए बचे। लेकिन छः रुपए नहीं बचत कह रहा, बचत कितनी कह रहा, अठारह सौ बचत कह रहा, बचत कितनी कह रहा, अठारह सौ। तो छः यूनिट का मान अठारह सौ, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, तीन सौ। एक यूनिट बराबर तीन सौ। तो उसका पूछा गया है कि उसकी कुल आय कितनी, तो शुरुआत में कुल आय थी पच्चीस यूनिट, एक यूनिट बराबर तीन सौ, तो पच्चीस यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, पच्चीस गुणे तीन सौ, पच्चीस तिया कितना हो जाएगा, पचहत्तर सौ। यानी उसकी जो कुल आय होगी पचहत्तर सौ, यानी इसका आंसर हो जाएगा बी। एक सौ चौदह नंबर का प्रश्न देखो, राम के पास जितने पैसे थे, राम के पास जितने भी पैसे थे उसका बीस परसेंट श्याम को दे दिया। राम के पास जितने पैसे थे उसका बीस परसेंट श्याम को दे दिया। तो देखिए जरा बीस परसेंट की फिक्सन क्या होती है, एक बटे पाँच, यानी राम के पास कितने पैसे थे, पाँच रुपए, पाँच का बीस परसेंट यानी एक किसको दे दिया, श्याम को दे दिया। यानी राम के पास शुरुआत में देखो कितने रुपए थे, पाँच रुपए थे। राम के पास, वो कह रहा सवाल में, राम के पास जितने पैसे थे उसका बीस परसेंट श्याम को दे दिया। तो राम के पास पाँच रुपए थे, पाँच का बीस परसेंट यानी एक किसको दे दिया, श्याम को। राम के पास पाँच रुपए थे, पाँच में से एक श्याम को दे दिया, तो बताओ शेष कितना बचा। पाँच में से यदि एक श्याम को दे दिया तो बचे शेष उसके पास कितने बचे, चार। ये पहले थे उसके पास पैसे। अब देखो क्या कह रहा, और बीस परसेंट श्याम को दे दिया, शेष धन का साढ़े बारह परसेंट खाते पर, खाते पर जमा कर दिया। शेष का, जब देखो शेष का आ जाए, ध्यान रखना शेष का लिखा हो सवाल में तो उनको इस तरह से सॉल्व करेंगे। शेष का कितने परसेंट? साढ़े बारह परसेंट। साढ़े बारह परसेंट फिक्सन क्या होती है? एक बटे आठ। तो साढ़े बारह परसेंट खाते पर जमा कर दिए। उसके पास कितने रुपए थे? आठ रुपए थे। आठ का साढ़े बारह परसेंट यानी खाते में जमा कर दिया एक रुपए। अब आठ में से एक खाते में जमा कर दिया, शेष कितना बचा? सात बचा। और आगे देखो, और शेष का धन चौदह सही दो बटे सात परसेंट यातायात पर, ठीक है, चौदह सही दो बटे सात परसेंट इसकी फ्रिक्शन होती है एक बटे सात, यानी उसके पास शुरुआत में कितने रुपए थे? सात रुपए थे। सात का सात का चौदह सही दो बटे सात परसेंट यानी एक रुपए काय में खर्च कर दिया उसने? यातायात में, ठीक है। तो सात रुपए थे, सात का चौदह सही दो बटे सात पे एक यातायात में खर्च कर दिया, तो शेष कितने बचे उसके पास? छः रुपए। तो देखो जरा, सात से ये सात कट गया, चार दूनी आठ ये कट गया और दो तीन छः, यानी इसका हो जाएगा पाँच, यहाँ पर कितना आ जाएगा? तीन। यानी उसके पास पाँच रुपए थे, शुरुआत में कितने रुपए थे? पाँच रुपए थे। पाँच रुपए में से बीस परसेंट श्याम को दे दिया और शेष का साढ़े बारह परसेंट खाते में जमा कर दिए और चौदह से दो पर आता है। अब उसके पास कितना बचा लास्ट में? तीन रुपए बचा। लेकिन वो कह रहा उसके पास तीन रुपए नहीं बचे, उसके बाद बचे हैं इक्कीस सौ। तो तीन यूनिट बराबर इक्कीस सौ, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा? सात सौ। एक यूनिट का मान आ जाएगा सात सौ। तो यहाँ कितने यूनिट है? पाँच यूनिट है। तो सात सौ से गुणा करा दे, सात पन्ना कितना हो जाएगा? पैंतीस सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? पैंतीस सौ, यानी इसका सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए एक सौ पंद्रह नंबर का प्रश्न क्या कह रहा, एक व्यक्ति अपनी संपत्ति का चालीस परसेंट ए को देता है। ए के पास जितना पैसा होगा उसका चालीस परसेंट ए को दे दिया, पुनः शेष बची राशि, अब देखो शेष में से कह रहा, ठीक है, शेष में से जितनी चालीस परसेंट देने के बाद जो राशि शेष बची, शेष में से उसने पच्चीस परसेंट बी को दे दिया और पच्चीस परसेंट बी के देने के बाद जो शेष राशि बची उस शेष राशि में से उसने पचास परसेंट सी को दे दिया। अब उसके पास इक्कीस साठ रुपये बचा है, तो कुल संपत्ति शुरुआत में कितनी थी? तो देखो चालीस परसेंट की फ्रिक्शन दो बटे पाँच, यानी ए के पास कितने रुपए थे? एक व्यक्ति ने अपनी संपत्ति का चालीस परसेंट ए को दे दिया। तो देखो, तो यहाँ पर देखो कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर इसके पास कुल संपत्ति कितनी थी? कुल संपत्ति पाँच रुपए थी। पाँच का चालीस परसेंट उसने किसको दे दिया, यानी पाँच का चालीस पर यानी दो रुपए ए को दे दिया, तो शेष कितने बचा उसके पास? उसके पास बचे तीन। अब आता है कि शेष राशि का पच्चीस परसेंट बी को दे दिया, तो पच्चीस परसेंट की फ्रिक्शन क्या होती है? एक बटे चार। पहले राशि कितनी थी?
चार थी, पहले राशि कितनी थी? चार। चार का पच्चीस परसेंट यानी एक, यानी एक बी को दे दिया, चार में से पच्चीस परसेंट यानी चार का पच्चीस परसेंट यानी एक, एक किसको दे दिया? बी को दे दिया। चार में से एक बी को दे दिया तो शेष कितना बचा? अब तीन बचा। और कह रहा कि बची राशि का पचास परसेंट सी को दे दिया, पचास परसेंट फ्रिक्शन क्या होती है? एक बटे दो, यानी दो रुपये थे, दो का पचास यानी एक रुपये किसको दे दिया? सी को। तो अब शेष कितना बचा? एक। तो देखो जरा कैसे सॉल्व करेंगे, तो हो जाएगा शुरुआत में देखो पाँच को बीस और बीस दूनी कितना होता है? चालीस, यानी उसके पास शुरुआत में चालीस रुपये थे, जब चालीस में से सॉरी उसके पास चालीस रुपये थे, चालीस में से चालीस परसेंट किसको दे दिया? ए को, पच्चीस परसेंट शेष में से बी को दे दिया और शेष में से पचास परसेंट सी को दे। अब उसके पास कितना बचा यहाँ पर? नौ बचा, यानी चालीस था शुरुआत में से, शेष कितना बचा? नौ। लेकिन वो कह रहा कि नौ नहीं बचा, उसके पास कितना बचा? इक्कीस साठ। नौ का मान इक्कीस साठ, तो एक का मान देखो नौ दूनी अठारह, नौ चौके छत्तीस, यानी एक यूनिट बराबर कितना? दो सौ चालीस। तो यहाँ चालीस यूनिट है तो गुणा दो सौ चालीस से गुणा करा देंगे, चौबीस चौके कितना होता है? छियानवे, ठीक है, दो जीरो, यानी नौ हज़ार छः सौ रुपये इसका क्या आ जाएगा आंसर ए, इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। देखिए एक सौ सोलह नंबर का प्रश्न देखो, एक सौ सोलह नंबर का प्रश्न अच्छा है। एक सौ सोलह नंबर का प्रश्न क्या कह रहा, एक व्यक्ति अपनी आय का, एक व्यक्ति अपनी आय का एक बटे चार भाग खाने पर, जितनी भी उसकी आय होगी उस आय का एक बटे चार भाग खाने पर और दो बटे तीन भाग घर के किराए पर, और शेष जो कि तीन सौ सॉरी छः सौ तीस रुपये है उसको दूसरी वस्तुओं पर खर्च करता है, उसके घर का किराया कितना है। एक व्यक्ति अपनी आय का एक बटे चार भाग, अब देखिए जरा यहाँ पर कह रहा खाने पर कुल आय का एक बटे चार भाग काय पर करता वो खाने पर करता है, और किराए पर कितना करता है, कुल आय का जितनी भी आय होगी उसका दो बटे तीन भाग काय में खर्च करता है वो किराए पर, और शेष कह रहा है कि जो शेष जो कि तीन सौ जो और जो कि जो तीन सौ तीस रुपये जो शेष बचता है वो दूसरी वस्तुओं पर खर्च करता है। अब यहाँ पर देखो कुल आय कितनी माने, कुल आय जो कुल आय मानना वो तीन और चार का एलसीएम लेंगे, तीन और चार का एलसीएम, तीन और चार का एलसीएम कितना हो जाएगा बारह। यानी हमने कुल आय कितनी, जब भी भिन्न के रूप में कोई सवाल हो तो नीचे वाली संख्या को क्या मानो आप, एलसीएम मानो। अब देखो सवाल क्या कह रहा, एक व्यक्ति अपनी आय का एक बटे चार भाग खाने, अपनी आय का, और आय तो मालूम नहीं कितनी होगी, जितनी भी आय होगी उस आय का एक बटे चार भाग खाने पर खर्च करता है और अपनी आय का दो बटे तीन भाग किराया देता है। अब जो भी शेष बचता है, जो शेष बचता है वो किसके बराबर हो जाएगा, छः सौ तीस के बराबर होता है। ठीक है, तो यहाँ जो हम कुल आय मानेंगे नीचे वाली संख्याओं का एलसीएम लेंगे, चार और तीन का एलसीएम कितना आ जाएगा, ये तीन और चार का एलसीएम आ जाएगा बारह, यानी उसकी कुल आय कितनी थी बारह। अब बारह का बारह आय का एक बटे चार भाग खाने पर, यानी बारह का एक बटे चार भाग करेंगे तो बारह में से तीन रुपये, बारह कुल आय हो गई बारह रुपये, बारह का एक बटे चार करेंगे यानी तीन रुपये, तीन बारह में से तीन रुपये काय पर खर्च करता है वो खाने पर। और देखो और बारह का दो बटे तीन भाग किराए पर, तो बारह का देखो कितनी बार चार और चार दूनी कितना आठ, टोटल उसके कितने रुपए थे ग्यारह रुपए थे, या टोटल उसकी आय कितनी थी बारह रुपये, सॉरी टोटल आय थी उसकी बारह रुपये, बारह रुपये में से तीन रुपये उसने खाने पर खर्च कर दिया, बारह में से आठ रुपये उसने किराए पर खर्च कर दिया। अब शेष आठ और तीन कितने हो गए ग्यारह रुपये हो गए, शेष कितना बचा, शेष जो बचा है वो दूसरी वस्तुओं पर खर्च कर रहा है, दूसरी वस्तुओं पर कितना बचा उसके पास एक रुपये, लेकिन जो दूसरी वस्तुओं पर जो एक रुपये बच रहा वो एक नहीं कह रहा, वो दूसरी वस्तुओं पर कितना खर्च करता है तीन सौ तीस, सॉरी छः सौ तीस रुपये खर्च करता है। दूसरी वस्तुओं पर यहाँ पर कितना खर्च करता है छः सौ तीस, लेकिन छः सौ तीस नहीं कह रहा, सवाल में कितना कह रहा, सॉरी यहाँ पर दूसरी वस्तुओं पर खर्च कितना बच रहा है एक रुपये, लेकिन एक रुपये नहीं है, वो कितना करता है छः सौ तीस, एक का मान छः सौ तीस, तो इसने किसने पर वो घर का किराया एक यूनिट बराबर छः सौ तीस, तो किराया कितना आठ, यानी छः सौ तीस में हम आठ का गुणा करा देंगे तो आठ तीन चौबीस की चार हासिल दो आठ छः अड़तालीस और दो कितना हो जाएगा पचास, यानी उसका किराया कितना आ गया पचास चालीस। अगर उसको कुल आय पूछा जाता तो इसमें साठ से हम गुणा करा देते, ठीक है ना, और अगर वो पूछता कि खाने पर कितना करता तो इसमें कितने से गुणा करा देते छः सौ तीस से। हमारा आंसर लेकिन जे वाला पूछा है तो ये आंसर हम दे देंगे। अच्छा क्वेश्चन था। देखिए एक सौ सत्रह नंबर का प्रश्न क्या कह रहा है, एक व्यक्ति अपनी मासिक वेतन का चालीस परसेंट भोजन पर तथा शेष वेतन का एक तिहाई परिवहन पर। एक व्यक्ति अपनी मासिक वेतन का चालीस परसेंट भोजन पर, चालीस परसेंट की फ्रिक्शन क्या होती है दो बटे पाँच, यानी उसकी कुल आय कितनी थी, कुल आय थी पाँच, पाँच का चालीस परसेंट भोजन पे यानी दो रुपये काय पे करता है वो भोजन पर, पाँच रुपये में दो रुपये भोजन पर खर्च कर दिए, यानी पाँच का चालीस परसेंट का है या पाँच में से दो भोजन पर खर्च कर दिए, शेष कितना बचा उसके पास, शेष बचा है तीन रुपये। और शेष वेतन का एक तिहाई, ये विशेष ध्यान रखना कि सवालों में क्या लिखा है, जब शेष में से कहे या शेष का, शेष का एक तिहाई, इस बार उन्होंने प्रतिशत में नहीं कहा, प्रतिशत को तोड़ करके सीधे सीधे फ्रैक्शन में दे रहा है एक तिहाई, एक तिहाई, यानी उसके पास कितने रुपए होंगे तीन रुपए होंगे, तीन का वो एक तिहाई रुपए यानी कितना रुपए एक रुपए वो काय में खर्च कर रहा है परिवहन पर, एक रुपए परिवहन पर कर रहा, तीन में से एक अगर परिवहन पर खर्च कर दिया तो शेष कितना बचा दो। आगे देखो कह रहा यदि वह पैंतालीस सौ रुपये जो भोजन और परिवहन, भोजन सुनना, अब उसके पास जो पैसा बचा है पैंतालीस सौ रुपये जो भोजन और परिवहन पर व्यय करने के बाद शेष रहने वाली राशि के आधे के बराबर है। तो देखो यहाँ पर ए से ये कट जाएगा, पाँच और दो, उसके पास पाँच रुपये थे, समझना जरा बात को, उसके पास शुरुआत में पाँच रुपये थे, पाँच रुपये में से चालीस परसेंट भोजन पर और पाँच का एक तिहाई परिवहन पर खर्च कर दिया, तो उसके पास कितना बचा, यहाँ पर बचा है दो, लेकिन सवाल में कह रहा है उसके पास पैंतालीस सौ रुपये बचता है, जो पैंतालीस सौ रुपये बचता है वो शेष राशि का आधा बचता है। यहाँ शेष राशि कितनी, दो, दो का आधा कितना आ जाएगा, एक, एक दो का आधा कितना हो गया, एक हो गया, और एक का मान अब दे रहा है वो कितना बचता है, पैंतालीस सौ रुपये, एक यूनिट बराबर पैंतालीस सौ, तो यहाँ पर पाँच यूनिट पूछा है तो पैंतालीस सौ गुणे कितना, पाँच, तो जीरो जीरो पचपन पच्चीस की पाँच हसलाएँ दो, पाँच को बीस और दो बाईस, यानी बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इसका बी आंसर हो जाएगा 117 नंबर का क्वेश्चन। 118 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा, कह रहा एक आदमी ने अपने रुपयों का साढ़े बारह परसेंट खर्च किया, अपने जितनी आय कमाता होगा उसका साढ़े बारह परसेंट उसने क्या कर दिया, खर्च कर दिया, और साढ़े बारह परसेंट खर्च करने के बाद जो शेष राशि बचती है उस शेष राशि में से उसने सोलह सौ रुपये और खर्च कर दिया। अब उसने, अब जो शेष राशि सोलह सौ रुपये और खर्च कर दिया, उसके बाद उसने बीस परसेंट और खर्च किया, अब उसके बाद नौ सौ साठ रुपये बचे, तो मूल राशि क्या थी। तो देखिए जरा, एक आदमी ने अपने रुपयों को साढ़े बारह परसेंट खर्च कर दिया, साढ़े बारह परसेंट की फ्रिक्शन होती है एक बटे आठ, ठीक है। शुरुआत में उसके पास कितने रुपए थे, आठ यूनिट थे या आठ रुपए थे, शुरुआत में आठ यूनिट रुपए थे या आठ रुपए थे, आठ का साढ़े बारह परसेंट वो खर्च करता है, ये इसने क्या कर दिया खर्च, आठ यूनिट में से एक यूनिट खर्च हो गया, शेष कितना बचा, शेष बचा उसके पास सात यूनिट रुपए, ठीक है। अब वो कह रहा है इस सात यूनिट में से वो सोलह सौ रुपये और खर्च करता है, सात यूनिट जो भी जितना, इसी का तो हमें मान निकालना है कितना, ठीक है, यूनिट में या एक्स मान के करो या यूनिट मान के। सात यूनिट बचे थे, जब कितने भी होंगे एक यूनिट का मान पता नहीं, ठीक है, वही हमें निकालना है। सात यूनिट जो बचे थे उसमें से उसने सोलह सौ रुपये और खर्च कर दिए, सात यूनिट में से सोलह सौ और खर्च कर दिए, तो सात यूनिट माइनस कितना है सोलह सौ, ये बचे शेष। अब इस शेष में से यानी सात यूनिट माइनस सोलह सौ, अब इस शेष में से वो अब ये शेष बचे, इस शेष में से 20% खर्च और करता है, तो देखो 20% की फ्रिक्शन क्या होती है, एक बटे पाँच, यानी पाँच में से 20% का यानी एक बचे तो कितना है, चार बटे पाँच, यानी इसका 20% और खर्च कर दिया, यानी इसका सात यूनिट माइनस सोलह सौ, इसमें से 20% खर्च कर दिया। 20% का मतलब होता है एक बटे पाँच, पाँच था पाँच का बीस यानी एक खर्च कर यानी कितना बचा चार बटे पाँच, इसका हम कितना कर दे चार बटे पाँच, या हम सीधे सीधे सौ में से बीस घटा दे या इसका अस्सी अस्सी परसेंट कर दे तो भी हमारा यही आंसर आएगा। अब इसके बाद बीस परसेंट खर्च, इसका बीस परसेंट खर्च करने के बाद अब उसके पास कितना बचा है, नौ सौ साठ रुपये बचा है, यानी इसके बाद कितना नौ सौ साठ, तो चार से काटो तो कितनी बार चौबीस बार, यानी दो सौ चालीस, पाँच का गुणा इसमें हो जाएगा तो चौबीस पंचे एक सौ बीस, यानी जो हो जाएगा बारह सौ, यहाँ पर आ जाएगा सात यूनिट माइनस का सोलह सौ। अब सात यूनिट बराबर ये बारह सौ उधर बारह सौ और प्लस जब हम जोड़ देंगे सोलह सौ, जी क्योंकि माइनस को उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो सात यूनिट बराबर आ गया आपका अट्ठाईस सौ। सात यूनिट का मान अट्ठाईस सौ, तो एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा आपके पास, चार सौ आ जाएगा। जब एक यूनिट बराबर चार सौ तो शुरुआत में कितना यूनिट है, आठ यूनिट, तो आठ गुणे हम कर देंगे चार सौ, तो आठ चौके कितना हो जाएगा बत्तीस सौ। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। या तो आप यहाँ यूनिट मान के करो या एक्स मान के करो, आपका आंसर सही आएगा, ठीक है। देखिए एक सौ उन्नीस नंबर का, एक सौ उन्नीस वाला देखो जरा क्या कह रहा, हरीलाल ने चालीस परसेंट मशीनरी में, पच्चीस परसेंट बिल्डिंग में, टोटल होता है सौ परसेंट, सौ परसेंट में से चालीस परसेंट मशीनरी में, पच्चीस परसेंट बिल्डिंग में, पंद्रह परसेंट कच्चे सामान में और पाँच परसेंट फर्नीचर में खर्च कर दिया। इस वाले यदि प्रश्न में आप देखो तो कहीं भी शेष का नहीं लगा है। इससे जो पहले प्रश्न किए उन प्रश्नों में शेष में से खर्च कर रहा था, लेकिन अब इस बार वो शेष में से खर्च नहीं कर रहा, वो टोटल ऑल ओवर जितना पैसा को उसमें से अलग-अलग सभी में को खर्च कर रहा है। तो देखिए हरीलाल ने इसमें से काय का, हरीलाल ने मशीनरी पर कितना किया, मशीनरी पर उसने किया कितने परसेंट, चालीस परसेंट किया, ठीक है। और बिल्डिंग में कितना किया उसने, बिल्डिंग में कितने परसेंट कर दिया उसने, पच्चीस परसेंट खर्च कर दिया, ठीक है। और फर्नीचर में उसने कितना किया, फर्नीचर में उसने कर दिया कितने परसेंट, पाँच परसेंट खर्च कर दिया। अब उसके पास तेरह सौ पाँच रुपये बचे, तो टोटल जोड़ लो कितना हो रहा, ठीक है ना, दस पाँच सात, ठीक है। यहाँ पर देखिए चालीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पंद्रह परसेंट और है, ठीक है। सामान में पंद्रह परसेंट वो यहाँ पर काहे में बेटा, पंद्रह परसेंट करता है वो सामान में, ठीक है। और यहाँ पर पंद्रह परसेंट में से वो करता है पाँच परसेंट फर्नीचर में, फर्नीचर में कितना करता है, पाँच परसेंट। यदि हम इसको जोड़ें तो यहाँ पर हो रहा कितने परसेंट, चालीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पंद्रह परसेंट और पाँच परसेंट, तो हो जाएगा आठ, यानी पचासी परसेंट, यानी टोटल पचासी परसेंट क्या करता है, खर्च। अपनी जितनी भी आय होगी उस आय का वो पचासी परसेंट क्या करता है, खर्च करता है। अब इसको हम फ्रैक्शन से नहीं करेंगे कि इसको, क्यों-, क्योंकि इसमें शेष में से नहीं कर रहा। यदि शेष का लिखा होता तो हम पिछले वाले सवालों जैसा हम हल करते, लेकिन ऑल ओवर जितनी भी आय होगी उन सभी आय में से अलग-अलग खर्च कर रहा। तो टोटल उसने सौ परसेंट में से कितना खर्च कर दिया, पचासी परसेंट खर्च कर दिया। तो शेष कितना बचा, खर्च कर रहा तो बचत कितनी होगी, सौ में से पचासी परसेंट खर्च कर रहा तो बचत कितनी हो जाएगी, पंद्रह परसेंट। और लेकिन पंद्रह परसेंट बराबर वो कितना दे रहा, वो उसके पास वन थ्री जीरो फाइव बचता है। पंद्रह परसेंट का मान इतना, तो एक यूनिट का मान पंद्रह परसेंट, परसेंट आए नीचे कितना आएगा सौ बराबर वन थ्री जीरो फाइव। पाँच से काटो, पाँच से काटेंगे कितनी बार, बीस बार, पाँच से काटेंगे तीन बार, तीन को यहाँ काटो, तीन चौके बारह, तीन तरका नौ और तीन पचे पंद्रह, यानी यहाँ इसका बीस का गुणा इसमें हो जाएगा, तो फोर थ्री फाइव इंटू कितना बीस, तो देखो जरा इसका आंसर आ जाएगा सतासी सौ। ठीक है, या हम ऐसा कर सकते हैं, सतासी सौ आंसर आ गया हमारा, या इसको हम ऐसे कर सकते हैं, देखो पचासी परसेंट की फ्रिक्शन क्या होती है, पचासी परसेंट सत्रह पन्ना पचास, सत्रह बटे बीस, उसके पास कुल आय कितनी थी, बीस रुपये थी, बीस में से सत्रह पचासी परसेंट खर्च यानी सत्रह खर्च कर रहा है, तो बचत कितनी हो जाएगी उसके पास, ठीक है, बचत हो जाएगी तीन, लेकिन तीन ना होकर के वो कितना बचा रहा, वन थ्री जीरो फाइव, तीन यूनिट का मान वन थ्री जीरो फाइव, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा फोर थ्री फाइव, एक यूनिट बराबर फोर थ्री फाइव, तो यहाँ बीस यूनिट है, फोर थ्री फाइव इंटू कितना बीस, तो भी हमारा कितना आ जाएगा सतासी सौ, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। या आप पचासी परसेंट सौ में से पचासी पंद्रह परसेंट बराबर सीधे कर लो, या इसको फ्रैक्शन से कर लो कि पचासी परसेंट फ्रैक्शन क्या होती है सत्रह बटे बीस, कुल आय कितनी थी आपके पास बीस रुपये, बीस में से पचासी परसेंट खर्च करता था यानी सत्रह खर्च करेगा तो बचाएगा तीन, लेकिन तीन नहीं बचा रहा, बचा कितना रहा तेरह सौ पाँच, तो एक यूनिट बराबर फोर थ्री फाइव, तो यहाँ इतने यूनिट था बीस यूनिट, बीस गुणा फोर थ्री फाइव कर देंगे तो सतासी सौ आंसर आ जाएगा। ठीक है, एक सौ बीस देखो बेटा, एक सौ बीस, एक सौ बीस क्या कह रहा, एक व्यापारी अपनी पूंजी का पचास परसेंट अपने कार्यकर्ताओं के वेतन पर तथा पूंजी का तैंतीस से एक बटे तीन पर वस्तुओं की खरीद पर व्यय करता है। यदि उसके पास छः हज़ार रुपये बचे तो उसकी कुल पूंजी या पूंजी पहले कितनी थी। तो देखिए जरा, इसमें शेष का नहीं लगा, कहीं भी सवाल में क्या नहीं लगा शेष का, तो कुल जोड़ देंगे, कुल खर्च जोड़ देंगे। पहले पचास परसेंट का आया करता वेतन पर, पचास परसेंट कार्यकर्ताओं के वेतन पर, तो वेतन पर कितना करता है वो? पचास परसेंट खर्च करता है। और खरीद पर कितना करता है? खरीद पर करता है तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट। तो इन दोनों को जोड़ो, टोटल खर्चा कितना आएगा? तिरासी सही एक बटे तीन परसेंट। ठीक है, ये क्या करता है? खर्च करता है। सौ में से यदि तिरासी से एक बटे तीन परसेंट खर्च करता है तो बचत कितना करता होगा? सौ में से सौ परसेंट में से जब तिरासी सही एक बटे तीन परसेंट घटाएंगे तो देखो जी कितना आएगा, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। ठीक है, सोलह से दो बटे तीन परसेंट क्या करता है? बचत करता है, लेकिन बचत इतनी नहीं करता, करता कितनी है वो? छः हज़ार करता है। ठीक है, तो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट फ्रिक्शन क्या होती है? एक बटे छः, एक बटे छः का मान कितना हो जाएगा? छः हज़ार। इसमें इसका गुणा करा देंगे तो उसकी कुल जो पूंजी हो जाएगी या कुल आय जो हो जाएगी, छः का गुणा छः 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 छत्तीस हज़ार, तो इसका आंसर आ जाएगा छत्तीस हज़ार। ठीक है ना, ये हमारा हो जाएगा आंसर। एक सौ इक्कीस नंबर का प्रश्न देखें, भरतलाल अपनी मासिक आय का बारह परसेंट बच्चों की शिक्षा पर, अठारह परसेंट कपड़ों पर, अड़तीस परसेंट भोजन पर तथा सत्रह परसेंट मनोरंजन पर खर्च करता है। इतने सारे खर्च करने के बाद उसके पास तेरह सौ पचास रुपये बैंक में जमा करता है, यानी बचत करता है। तो भोजन पर, तो भोजन पर कपड़ा से कितना रुपये अधिक खर्च करता है? तो वो देखिए अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। तो देखो भरत अपनी मासिक आय का बारह परसेंट बच्चों की शिक्षा पर, यानी शिक्षा पर कितना खर्च करता है? बारह परसेंट खर्च करता है। ठीक है, कपड़ों पर कितना करता है? कपड़ों पर करता है बेटा वो अठारह परसेंट करता है। ठीक है, और भोजन पर कितना करता है वो? अड़तीस परसेंट खर्च करता है। भोजन पर करता है अड़तीस परसेंट खर्च करता है। मनोरंजन पर, मनोरंजन पर करता है कितने परसेंट बेटा? सत्रह परसेंट खर्च करता है। ठीक है, अब देखो जरा, और खर्च करने के बाद तेरह सौ पचास रुपये बैंक में जमा करता है। जमा करने का मतलब बचत करता है। तो इनको देखिए जरा, कुल खर्चा कितना आ गया, कुल खर्च टोटल इन सभी को जब हम जोड़ेंगे तो जी आ जाएगा कितने परसेंट? पचासी परसेंट। यानी अगर टोटल आय में से पचासी परसेंट खर्च करता है तो बचत कितनी करता है? सौ में से यदि पचासी परसेंट खर्च कर रहा तो बचत कितना कर रहा होगा? पंद्रह परसेंट। पंद्रह परसेंट ही बैंक में जमा कर रहा, कितना जमा कर रहा है यानी बचत कर तेरह सौ पचास, यानी पंद्रह परसेंट का मान तेरह सौ पचास। तो यहाँ पंद्रह परसेंट को क्या हो जाएगा? तीन बटे बीस, यानी कितना हो जाएगा? तेरह सौ पचास। तीन से इसको काटो जरा, तीन चौके बारह, तीन पच्चीस पंद्रह, एक है ना, बीस का गुणा इसमें हो जाएगा तो उसकी जो आय हो जाएगी वो हो जाएगी चार सौ पचास गुणे बीस, तो पैंतालीस दूनी नब्बे, यानी नौ हज़ार। कुल आय कितनी हो जाएगी? नौ हज़ार। लेकिन उसने कुल आय नहीं पूछा है, उसने पूछा है कि भोजन पर कपड़े से कितना अधिक खर्च करता है। तो भोजन पर देखो, भोजन पर करता है अड़तीस परसेंट, कपड़े पर करता है अठारह परसेंट, कपड़े पर करता है अठारह परसेंट, भोजन पर अड़तीस परसेंट। तो भोजन पर करता है अड़तीस परसेंट, कपड़ों पर करता है अठारह परसेंट। तो भोजन पर कितना ज़्यादा कर रहा बेटा वो? बीस परसेंट अधिक कर रहा। भोजन पर खर्चा कपड़ों से बीस परसेंट अधिक कर रहा, किसका? कुल आय का बीस परसेंट अधिक कर रहा। तो कुल आय कितनी है हमारी? नौ हजार। नौ हजार का हम बीस परसेंट निकालें, बीस परसेंट फिक्सन क्या हो जाए? एक बटे पाँच, पाँच इसको काटो, अठारह पंचे नब्बे, यानी हमारा आ जाएगा अठारह सौ रुपये। इसका आंसर हो जाएगा सी। यानी कपड़ों से कितना रुपया, भोजन पर कपड़ों से कितना रुपया अधिक करता है? अठारह सौ रुपया अधिक करता है, या प्रतिशत में कितना करता है? बीस परसेंट अधिक करता है। किसका? कुल आय का। ये हमारा हो जाएगा अठारह सौ आंसर। अच्छा क्वेश्चन है। एक सौ बाईस देखो, एक सौ बाईस क्या कह रहा? गौरव पिता से प्राप्त राशि में से चालीस परसेंट हॉस्टल में से। इसमें देखिए गौरव अपने पिता से पैसा लेता है और चालीस परसेंट काय में खर्च करता है? हॉस्टल में, और बीस परसेंट किताबों में खर्च करता है और स्टेशनरी। इसमें अब लग गया शेष का। तो देखो जरा गौरव क्या करता है, पिता से जो पैसा लेता है उसमें चालीस परसेंट हॉस्टल में, तो हॉस्पिटल में कितना लेता है? हॉस्टल में सॉरी चालीस परसेंट, और बुक्स पर कितना खर्च करता है बेटा वो? बुक्स पर करता है बेटा कितने परसेंट? बीस परसेंट। यानी ऑल ओवर टोटल कितना करता है ये? साठ परसेंट खर्च करता है ना, बुक्स और किताबों पर साठ परसेंट करता है। अब इसमें लग गए शेष का, जब शेष का आ जाए तो वो देखो क्या कह रहा, और शेष का पचास परसेंट परिवहन पर, पचास परसेंट काय पे करता है बेटा वो? परिवहन पर, ठीक है। तो इन सवाल को देखो आप कैसे करेंगे जरा। हॉस्टल बुक्स और शेष में से पचास पर परिवहन खर्च करने के बाद उसके पास पैंतालीस रुपये बचता है। जो पैंतालीस रुपये बचता है खर्च करने के, जो पैंतालीस रुपये बचता है वो शेष का आधा है। तो जरा समझो, साठ परसेंट फिक्सन तीन बटे पाँच, यानी उसके पास पाँच रुपये थे, पाँच में से साठ परसेंट इन दोनों पर खर्च कर दिए तो बचा कितना शेष? दो बचा। पचास परसेंट फिक्सन एक बटे दो, यानी दो रुपये थे, दो का पचास पर परिवहन पर यानी खर्च कर दिए बचा कितना? एक। तो देखो ये से ये कट गया, ये हो गया पाँच रुपये, यहाँ कितना बचता? एक। अब हमारी बातों को सुनो, वो क्या कह रहा है सवाल में, कह रहा जो खर्च करने के बाद जो चार सौ पचास रुपये बचता है वो शेष का आधा बचता है। यहाँ शेष हमारा कितना? एक, एक का आधा कितना हो जाए? एक बटे दो, एक बटे दो का मान कितना हो जाएगा? चार सौ पचास, तो एक का मान कितना, दो का गुण इसमें हो जाएगा कितना? नौ सौ। एक यूनिट बराबर नौ सौ, तो यहाँ पर कितना है? पाँच यूनिट है, तो नौ सौ से गुणा करा देंगे, नौ अपना कितना हो जाएगा? पैंतालीस सौ रुपये, यानी इसका आंसर आ जाएगा पैंतालीस रुपये। ए आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था।
एक सौ तेईस नंबर का क्वेश्चन देखो, अच्छे क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 123 नंबर का क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, कह रहा श्री गिरधर अपनी घरेलू चीज़ों पर अपनी मासिक आय का 50% खर्च करता है। ठीक है, खर्च कितना करता है बेटा, ये मासिक आय का 50% खर्च करता है। ठीक है, अब शेष, अब अब यहाँ पर देखो शेष में से, शेष में से, शेष में से जोड़ो जरा, शेष में से वो कहेगा परिवहन पर 50%, परिवहन पर कितनी परसेंट, 50%, और मनोरंजन पर, मनोरंजन पर कितना करता है 25%, और खेलकूद पर कितना करता है, खेलकूद पर करता है कितने परसेंट, 10%, और 900 रुपये की राशि बचत करता है। अब हमारी बात को सुनो इस क्वेश्चन में, श्री गिरधर अपनी घरेलू चीज़ों पर अपनी मासिक आय का 50% खर्च करता है। अब शेष में से ये यहाँ शेष का नहीं लगा, जब शेष में से नहीं लगा तो इन सभी को पहले तो हम जोड़ेंगे, तो यहाँ पर जोड़ो कितना होगा 50%, ये 25% लिखा बेटा, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा आपका कितना 5, यानी हो जाएगा 85%। तो इसको देखो 50% के यहाँ पर होता है एक बटे दो, यानी उसके पास दो रुपये थे, दो का पचास पर यानी खर्च कर दिए, बचा कितना एक। अब इन सभी में से इसका कितना आ गया पचासी परसेंट, और पचासी परसेंट की फ्रिक्शन क्या होती है सत्रह बटे बीस होती है। बीस रुपये थे, बीस का पचासी परसेंट खर्च कर दिया यानी सत्रह खर्च कर दिया, बचा कितना आपके पास तीन बचे। तो देखो यहाँ पर बीस दूनी कितना हो जाएगा चालीस, चालीस ना होकर कितना तीन, लेकिन वो सवाल में कह रहा तीन नहीं बच रहा, बच कितना रहा नौ सौ। तीन यूनिट का मान नौ सौ, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा तीन सौ, एक यूनिट बराबर तीन सौ, तो यहाँ चालीस यूनिट है, तीन सौ गुणे चालीस यानी कितना हो जाएगा बारह हजार, कितना हो जाएगा बारह हजार। अब देखिए इसका लास्ट क्वेश्चन देखें, 124 नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। तो 24 नंबर का प्रश्न क्या कह रहा, कह रहा कि एक पुस्तकालय में 20% पुस्तकें हिंदी में, शेष का 50% इंग्लिश में और अंत में शेष का 30% फ्रेंच में है। तो अंत में शेष पुस्तकें तिरसठ सौ भाषाओं में है, तो कुल कितनी पुस्तकें हैं। अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए 124 नंबर का प्रश्न कह रहा एक पुस्तकालय में 50% पुस्तकें हिंदी में, तो देखिए 50% की फिक्शन क्या होती है एक बटे दो, ठीक है। कुल पुस्तकें कितनी होंगी दो, दो पुस्तकों में दो का पचास परसेंट यानी एक काय में हो जाएगी हिंदी में, तो दो पुस्तकों में से एक हिंदी में तो अन्य में कितनी हो जाएंगी दो में से एक बचेगी। कह रहा कि शेष का पचास परसेंट इंग्लिश में, सॉरी यहाँ पर बीस परसेंट है, देखिए दोबारा से वो कहे एक पुस्तकालय में बीस परसेंट पुस्तकें हिंदी में, तो बीस परसेंट फिक्शन देखिए क्या कह रहा है, एक बटे पाँच, यानी कुल पुस्तकें पुस्तकालय में कितनी है, पुस्तकालय में कुल पुस्तकें पाँच, पाँच का बीस परसेंट यानी बीस परसेंट का है में हिंदी में, पाँच का बीस परसेंट यानी एक काय में हो जाएगी हिंदी में, तो पाँच में से यदि एक हिंदी में है तो अन्य में कितनी हो जाएंगी, वो चार हो जाएंगी। अगला कह रहा पचास परसेंट शेष का कह रहा, देखिए किसका कह रहा, शेष का, शेष का पचास परसेंट, पचास परसेंट फिक्शन एक बटे दो, ठीक है, पचास परसेंट इंग्लिश में, यानी कुल पुस्तकें दो हैं, दो में से पचास परसेंट यदि यानी एक, दो का पचास परसेंट निकलेगा एक, एक यदि काय में इंग्लिश में है तो अन्य में कितनी हो जाएंगे, दो में से एक अन्य एक घट जाए तो अन्य में एक हो जाएगी। अगला तीस परसेंट फ्रेंच में, शेष का तीस परसेंट फिक्शन तीन बटे दस, कितनी दस, दस में से तीस परसेंट यानी तीन अन्य में, सॉरी फ्रेंच में हो गई, तो दस में से यदि तीन फ्रेंच में तो अन्य में कितने हो जाएंगे सात, तो देखो जरा दो दो नहीं चार, यहाँ से दो से काटो कितनी बार, पाँच बार, पचम पच्चीस, और यहाँ कितना बचा सात, यानी टोटल पुस्तकालय में कितनी किताबें हैं पच्चीस से, पच्चीस में से हिंदी में, इंग्लिश में, फ्रेंच में से निकाल दो तो अन्य में कितनी बचेंगी सात, लेकिन अन्य में सात नहीं कह रहा, सवाल में कितना कह रहा तिरसठ सौ, तो सात यूनिट का मान तिरसठ सौ, तो एक यूनिट का मान कितना आ जाएगा नौ सौ, एक यूनिट बराबर नौ सौ, तो यहाँ पच्चीस यूनिट है तो नौ सौ इंटू पच्चीस नंबर कितना दो सौ पच्चीस, यानी हो जाएगा बाईस पाँच सौ आंसर आ जाएगा इसका। तो इस वीडियो में हमने, हमने आय से संबंधित या उसके खर्चों से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट अभी इस वीडियो में हमने बारह क्वेश्चन किए हैं। इससे आगे और भी जो क्वेश्चन बनेंगे वो अगले वीडियो में करेंगे। और यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप वीडियो को ज़रूर पूरा देखें इसी तरह के अच्छे क्वेश्चनों के साथ, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।